हेलो दोस्तों, यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्लिक बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि सारे नोटिफिकेशन आपको हमारे साइट से मिलते रहे JAIIB, CAIIB और बैंक प्रमोशन के संबंध से। हमें बात करें CAIIB का बैंक फाइनेंशियल मैनेजमेंट का प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन सेट नंबर वन है, हम उसको भी पढ़ेंगे। एक छोटा सा अनाउंसमेंट करना है आपको क्वेश्चन में स्टार्ट करने से पहले। यहाँ पे हमारे पास दो तरह के प्रोग्राम होते हैं, एक होता है आपका शॉर्ट टर्म और एक होता है इन डेप्थ। दोनों के दोनों ही आपको मिल जाएंगे। शॉर्ट टर्म का मतलब है अगर आपके पास एक दिन है और एक ही दिन आप चाहते हैं पूरा का पूरा कोर्स करना चाहिए, एक दिन में कंप्लीट करना चाहते हो, ये भी पॉसिबल है क्योंकि इसको इस तरीके से बनाया हुआ ही है। और या फिर आप चाहते हैं दस मिनट में मैं हर दिन पढ़ के इसको पास कर सकूँ, तो इसके लिए भी परफेक्ट है ये। इसको पढ़ने का मतलब है कि आप पचपन परसेंट नंबर ला सकते हैं। इन डेप्थ वीडियो का मतलब उनके लिए है जो यहाँ पे पाँच दिन का अगर समय दे के पढ़ाई करें तो उनके लिए ही ये करने का मतलब है कि आप पचहत्तर परसेंट का नंबर लाने का आप देख सकते हैं। दोनों जगह वीडियो लेक्चर कोर्स है, दोनों जगह केस स्टडी की वीडियो, दोनों जगह बारह हज़ार सेट क्वेश्चन बैंक है, दोनों जगह तीस मॉक टेस्ट है, दोनों जगह रिवीजन नोट्स है। अंतर जो हो जाएगा ये है छः महीने की वैलिडिटी रहती है और यहाँ रहता है लाइफ लॉन्ग वैलिडिटी, यही सबसे बड़ा अंतर है। पेपर वन एबीएम का दाम हज़ार रुपये, दाम है पंद्रह सौ रुपये। पेपर टू दाम है बीएफएम का दाम हज़ार रुपये, दाम है पंद्रह सौ रुपये। पेपर थ्री है रिटेल बैंकिंग, इसका दाम हज़ार रुपये, इसका दाम है पंद्रह सौ रुपये। एबीएम प्लस बीएफएम का दाम है एक हज़ार सात सौ रुपये, यहाँ दाम है दो हज़ार सात सौ रुपये। कॉमन पे करेंगे यहाँ दाम है दो हज़ार तीन सौ रुपये, यहाँ दाम है तीन हज़ार पाँच सौ रुपये। ठीक है, चलिए अब स्टार्ट करते हैं। तो जो सबसे पहला सवाल है वो ये है कि A is an Indian who settled in UK, ठीक है, A is Indian who settled in UK and married B who is from Kenya but now a British citizen. They have two childrens. कितने चिल्ड्रन है भाई? They have two childrens. ठीक है, C and D born in London. C is now C is now married to Pakistani citizen and settled in Karachi. D is working in London. What is the status of D? A option NRI, B option है फॉरेन नेशनल, सी ऑप्शन है person of Indian origin, D option है पर्सन ऑफ केन्या ओरिजिन। समझते हैं इसको। ए जो है एक इंडियन था जो कि अभी सेटल्ड हो गया है यूके में, ठीक है, और उसने शादी कर लिया बी से जो कि केन्या का रहने वाला है, रहने वाली है, ठीक है, और वो दो और बाद में ब्रिटिश सिटीजन बन गए लोग, ठीक है। उनका दो बच्चा हुआ और दोनों लंदन में बॉर्न हुआ है। सी ने पाकिस्तान के साथ शादी कर लिया, पाकिस्तानी नागरिक के साथ शादी कर लिया। डी और सेटल और कराची में रह रहे हैं। डी अभी काम कर रहा है लंदन में। अब पूछ रहा है कि जो डी है वो उसका स्टेटस क्या हो। देखिएगा, दोनों एक इंडियन था एक केन्या का था, दोनों ने शादी कर लिया यूके में, ठीक है, और यूके की नागरिकता भी ले ली। तो एक बच्चा तो भाई लंदन में ही पैदा हो गया और वो शादी कर लिया पाकिस्तान के साथ, क्यों कराची में बस गए वो। डी जो बच्चा है वो अभी लंदन में ही काम कर रहा है, तो डी होगा क्या आपके लिए? ए ऑप्शन है एन आई, तो इसमें क्या हो जाएगा, इस केस में हो जाएगा वो पर्सन ऑफ इंडियन ओरिजिन हम बोलेंगे कि इनके पिताजी जो थे वो भारतीय मूल के थे, ठीक है, इसलिए पर्सन ऑफ इंडियन ओरिजिन कहलाएगा। एनआरआई नहीं कहलाएगा, एनआरआई वो खुद अगर जाता तो होता। पर्सन ऑफ इंडियन ओरिजिन क्यों कहलाएगा? क्योंकि इनके पिताजी भारतीय मूल के थे इसलिए। और इसलिए हम बोलेंगे पी आई ओ, पिताजी और माताजी कोई भी भारतीय मूल के, इसलिए पर्सन ऑफ इंडियन ओरिजिन बोलेंगे, ठीक है, सी ऑप्शन। क्वेश्चन नंबर टू है, A is an Indian who settled in UK, same question है, अ, तो उसी क्वेश्चन में अब सेम क्वेश्चन पर जो आप यहाँ पढ़े हो ना, सेम क्वेश्चन को इसी में एक और क्वेश्चन ऐड किया है। अब बोलता है कि वो लोग किस तरह के अकाउंट ओपन कर सकते हैं। A can open which type of account, A जो भारतीय नागरिक था, ठीक है, तो अब ए जो है कौन सा अकाउंट यहाँ पे ओपन कर पाएगा, ठीक है, N R E, N R O, F C N R, B. तो ए जो होगा और कौन सा अकाउंट ओपन कर पाएगा, ये सवाल था, सोच के बताइए। यहाँ पे जो ए होगा वो आपका एन आर ई भी अकाउंट ओपन कर सकता है, एन आर ओ अकाउंट भी ओपन कर सकता है और F C N R B भी अकाउंट ओपन कर सकता है। क्यों? ये ए क्या है आपके लिए? ये तो हमारे लिए एन आर आई है, ठीक है। ए क्या है हमारे लिए? एन आर आई हुआ। क्यों एन आर आई हुआ? क्योंकि ये तो यही वो आदमी है जो वहाँ गया है, ठीक है, पहले भारत का था, वहाँ जाकर वहाँ का नागरिकता ले लिया, जिससे हमारे लिए एन आर आई रहेगा ये। तो इसमें सही ऑप्शन हो जाएगा वन टू थ्री, जहाँ तीनों ऑप्शन होंगे डी हो जाएंगे, ठीक है। क्वेश्चन नंबर थ्री में आइए, सेम क्वेश्चन है। अब यहाँ पे बोलता है कि A can make nominee of her account out of her family. बोलता है कि ए जो होगा नॉमिनी बना सकता है अपने अकाउंट का किसी भी फैमिली मेम्बर्स को। अब वो फैमिली मेम्बर कौन होगा ये पूछ रहा है, बी होगा, सी होगा, डी होगा या एनी वन होगा। तो यहाँ जो हो जाएगा ए नॉमिनी किसी को भी बना सकता है अपने फैमिली में, ठीक है, चाहे वो बी को बनाए, चाहे वो सी को बनाए, चाहे वो डी को बनाए, ये उनकी मर्जी है, तो इसलिए हम बोल देंगे एनी वन, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फोर पे आइए, A is an English, A is an Indian who now settled in UK. अच्छा ये वही सेम क्वेश्चन है, सेम क्वेश्चन है। इसी क्वेश्चन नंबर फोर देखिए, daughter can, daughter C can open NRI account with the permission of. बोलता है डॉटर सी जो है एनआरआई अकाउंट ओपन कर सकती है, बट इसके लिए परमिशन लगेगा। क्यों लगेगा आप समझना। सी जो था ना, जो सी उसका बच्चा हुआ, यहाँ देखिए जो सी बच्चा हो गया वो शादी कर लिया पाकिस्तानी के साथ, ठीक है, और वहीं पे सेटल्ड है कराची में। अब पाकिस्तानी क्या है, हमारे यहाँ रिस्ट्रिक्टेड कंट्री में आता है। वो क्या आता है, रिस्ट्रिक्टेड कंट्री में आता है, क्योंकि हमारे संबंध उनके साथ अच्छे हैं नहीं, ठीक है, रिस्ट्रिक्टेड कंट्री में आता है, समझिएगा बात इसको। तो इस वजह से यहाँ पे परमिशन किसकी लगी वो पूछ रहा है। ए ऑप्शन है R B I, R B I, B option M O F यानी ministry of finance, C option है ministry of external affairs, D option can not open. तो जो सही ऑप्शन हो जाएगा इस केस में हो जाएगा आर बी आई, ओके, याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर, ठीक है, आरबीआई हो जाएगा ए ऑप्शन। क्वेश्चन नंबर फाइव है, the current price of the specified future contract is. अब बोलता है जो करंट प्राइस चल रहा होगा, जो भी स्पेसिफाइड फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट होगा वो क्या है। ए ऑप्शन है स्पॉट प्राइस, बी ऑप्शन है मार्केट प्राइस, सी ऑप्शन है ऑप्शन प्राइस, डी ऑप्शन है फ्यूचर प्राइस। बताइए क्या होगा इस केस में सही ऑप्शन आपसे पूछ रहा है। जो करंट प्राइस होगा स्पेसिफाइड फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट का वो आपसे क्या होगा ये पूछना इसमें चाह रहा है।
करंट प्राइस क्या होगा, यहाँ क्या सवाल था, करंट प्राइस क्या होगा आपका एक स्पेसिफाइड फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट का, ये सवाल है। तो यहाँ पे हो जाएगा ए ऑप्शन है स्पॉट प्राइस, बी ऑप्शन है मार्केट प्राइस, सी ऑप्शन है ऑप्शन प्राइस, डी ऑप्शन है फ्यूचर प्राइस। तो सही ऑप्शन हो जाएगा। और फिर फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट है, ये भी याद रखिए, फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट यानी फ्यूचर प्राइस हो जाएगा इसमें, ठीक है, डी ऑप्शन। क्वेश्चन नंबर सिक्स है who is P I O. अब बोलता है पी आई ओ कौन होते हैं। ए ऑप्शन है who is citizen of India by virtue of the constitution of India and part of citizenship act. बोलता है वैसे नागरिक जो हमारे देश के हैं और उसको संविधान के जरिए मिला हुआ है या फिर सिटीजन एक्ट लिया है 1955 के द्वारा एक्वायर किया गया, या फिर कोई ऐसा लोग है जो हमारी हु बिलोंग और who belong to territory that become part of India after fifteen eight nineteen fifty seven. बोलता है ऐसा कोई जो हमारे देश का पार्ट बन गया, ठीक है, फिफ्टीन एट नाइनटीन फोर्टी सेवन के बाद, ऐसा हो सकता है। बी ऑप्शन है, सेकंड पॉइंट है who is a child और ग्रैंड चाइल्ड और great grand child of a citizen of India और of person refer to clause in one, ठीक है। बोलता है कि या तो कोई चाइल्ड हो या फिर ग्रैंड चाइल्ड हो या फिर कोई ग्रेट ग्रैंड चाइल्ड हो जो नागरिक होगा इंडिया का, ठीक है, और वो रेफर किया जा रहा है क्लाउज में, तो क्या होना चाहिए, या तो ग्रैंड चाइल्ड होना, चाइल्ड हो या फिर ग्रेट ग्रैंड चाइल्ड हो या फिर ग्रेट ग्रैंड चाइल्ड हो, सिटीजन, ऐसा सिटीजन हो जो भारत का नागरिक है, ठीक है, जो क्लाउज वन में आपको यहाँ पे बताया हुआ है। डी तीसरा पॉइंट है आपको who is a spouse of foreign origin. बोलता है कि अब स्पाउज जो होगा, स्पाउज जो है कोई फॉरेन ओरिजिन का है या सिटीजन ऑफ इंडिया का है, और जो स्पाउज होगा फॉरेन ओरिजिन का, जहाँ पर्सन रेफर किया जाएगा क्लाउज वन और क्लाउज टू में, वो हो जाएगा क्लॉज वन हो क्लॉज टू। देखिए इससे पूछा सही ऑप्शन क्या है। देखिए पहला पॉइंट जो है बोलता है कोई भी नागरिक है हमारा देश का, संविधान ऑफ जो हमारा कॉन्स्टिट्यूशन है उसके, यानी भारत कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया का, या फिर सिटीजनशिप एक्ट 1957 का, ये बात भी सही है। दूसरा है कोई हमारा या फिर कोई टेरिटरी है जो भारत का पार्ट बन गया। फिर बोलता है कोई ऐसा चाइल्ड है जो ग्रेट ग्रेट या चाइल्ड हो या ग्रेट ग्रैंड चाइल्ड हो चाहे ग्रेट ग्रेट ग्रैंड चाइल्ड हो भारत सिटीजन ऑफ इंडिया का, जिसको कि रेफर कर रहा है क्लॉज इसमें, तो ये भी आपका सही हो जाएगा। फिर आ जाएगा तीसरा है कि जो कि स्पाउज होगा फॉरेन ओरिजिन का, सिटीजन ऑफ इंडिया, और या फिर स्पाउज होगा फॉरेन ओरिजिन का, जिसको हम क्लाउज वन और क्लाउज टू में रेफर कर रहे थे, ये भी सही हो जाएगा। तीनों पॉइंट सही है यहाँ पे एक्चुअली, सही ऑप्शन हो जाएगा वन टू एंड थ्री, ठीक है, डी ऑप्शन। क्वेश्चन नंबर सेवन है joint account of NRI can be opened with. बोलता है जो जॉइंट अकाउंट होगा एनआरई अकाउंट का, उसको हम ओपन कर सकते हैं, किसके साथ करोगे, सवाल ये। पहला पॉइंट है आपका jointly in the name of two और मोर एनआरआई। बोलते हैं जॉइंटली आप कर सकते हैं, नाम होगा दो या दो से ज़्यादा एनआरआई या पीआईओ का। दूसरा है jointly with residents on either और सर्वाइवर, ठीक है, और आइदर सर्वाइवर बेसिस कर सकते हैं। तीसरा है ज्वाइंटली आप ओपन कर सकते हो रेसिडेंट के साथ फॉर्मर और सर्वाइवर के बेसिस पे। सही ऑप्शन क्या है ये पूछ रहा आपसे। देखिए एनआरई अकाउंट बिल्कुल ओपन कर सकते हैं आप ज्वाइंटली, कोई प्रॉब्लम नहीं है। ज्वाइंटली एनआरई अकाउंट ओपन कर लीजिए, कोई दिक्कत नहीं है इसमें। बट कुछ क्राइटेरिया है, वो क्राइटेरिया समझ लेते हैं क्या है। कि पहला जो है वो तो सही है कि भाई आप ज्वाइंटली ओपन कर सकते हो एक या दो या दो से ज़्यादा एनआरआई या पीआईओ के साथ। और दूसरा जो पॉइंट है बोलता है ज्वाइंटली आप रेसिडेंट के साथ, रेसिडेंट कौन होता है, भारतीय मूल का निगार, भारतीय मूल का नागरिक है वो, ठीक है, तो उसके साथ ओपन नहीं कर सकते हैं, वो भी आइदर और सर्वाइवर क्लाउज पे, ठीक है, इसी क्लाउज पे नहीं ओपन कर सकते हैं जो आइदर और सर्वाइवर है। बट रेसिडेंट के साथ ज्वाइंटली ओपन कर लो, फॉर्मर और सर्वाइवर पे चलेगा, कोई दिक्कत नहीं है। यानी पहला और तीसरा ही सही होगा, बी ऑप्शन, ठीक है। क्वेश्चन नंबर एट वाई बोलते हैं यहाँ पे joint account of NRO account, ठीक है। अब सुनिए, जॉइंट अकाउंट किसका है, of NRO account can be opened, पहला पॉइंट दिया है jointly in the name of two or more NRI PIO. Jointly बोलते जो नाम होगा दो या दो से ज़्यादा एनआरआई या पीआईओ का। दूसरा है jointly with residents on either or survivor basis, या बोलते जॉइंटली आइदर और सर्वाइवर बेसिस पे आप ओपन कर सकते हैं, ठीक है। तीसरा है jointly with residents on former और सर्वाइवर बेसिस, फॉर्मर और सर्वाइवर बेसिस पे भी आप ओपन कर सकते हैं। बोल रहे इसमें से कौन सा बात सही होगा, तो यहाँ पे देखेंगे तो जो आपका एनआरओ अकाउंट है, तो यहाँ पे बोलता है कि दो या दो से ज़्यादा एनआरओ, एनआरई हो चाहे एनआरओ के साथ खोल सकते हैं। फिर वही बात है आइदर और सर्वाइवर बेसिस पे नहीं ओपन होगा अगर आप रेसिडेंट के साथ खोलते हैं तो, ठीक है, बट फॉर्मर सर्वाइवर बेसिस पे रेसिडेंट से ओपन हो जाएगा, ठीक है। तो तीसरा ऑप्शन यहाँ पे सही है, हम बोल सकते हैं वन टू एंड थ्री सही होगा, बी ऑप्शन। क्वेश्चन नंबर नाइन पाइए, N R E, N R E account जो होता है can be opened as, N R E account को हम ओपन कर सकते हैं किस प्रकार से, पहला पॉइंट है सेविंग, दूसरा पॉइंट है करंट, तीसरा पॉइंट है फिक्स्ड डिपॉजिट। तो एन आर ई अकाउंट को आप कैसे ओपन कर सकते हैं, सवाल ये था। तो एन आर ई अकाउंट को हम सेविंग के रूप में भी ओपन कर सकते हैं, करंट अकाउंट के भी रूप में ओपन कर सकते हैं और फिक्स्ड डिपॉजिट के रूप में भी ओपन कर सकते हैं। यानी डी ऑप्शन हो जाएगा one two and three. Question number ten, F C N R, F C N R account, F C N R B है, इस अकाउंट को हम ओपन कर सकते हैं। किस प्रकार से ओपन होगा, पहला पॉइंट है सेविंग अकाउंट, दूसरा पॉइंट है करंट अकाउंट, तीसरा पॉइंट है आपका टर्म डिपॉजिट अकाउंट, ठीक है। तो आप एन आर ई अकाउंट को किस प्रकार से ओपन कर सकते हैं, हम उसके ऊपर बात कर रहे हैं। एन आर ई अकाउंट को किस प्रकार से आप ओपन कर सकते हो, पहला हो जाएगा सेविंग अकाउंट, दूसरा हो जाएगा करंट अकाउंट, तीसरा हो जाएगा टर्म डिपॉजिट अकाउंट। तो F C N R B जो है यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ डिपॉजिट अकाउंट होता है, ठीक है। ये करंट अकाउंट नहीं ओपन होगा, ये अकाउंट, uh, सेविंग, सेविंग अकाउंट नहीं होगा, सिर्फ टर्म डिपॉजिट होगा। F C N R B जो है वो क्या बेसिकली टर्म डिपॉजिट अकाउंट होता है, यही ओपन होगा इसमें, ठीक है, सी ऑप्शन।
ओके, अब आते हैं, हमारे पास दो तरह के कोर्सेज है, एक है शॉर्ट टर्म कोर्स है और एक है इन डेप्थ वीडियो कोर्स है। दोनों कोर्सेज अवेलेबल है, ठीक है। शॉर्ट टर्म कोर्स उनके लिए बहुत बढ़िया है जहां आप मात्र एक दिन का समय देके पढ़ना चाहते हैं, ठीक है, बहुत ही बढ़िया कोर्स है, एक दिन में पूरा कोर्स कंप्लीट हो जाएगा, या फिर आप दस मिनट के समय निकाल कर पढ़ सकते हो, तो उसके लिए भी बहुत इफेक्टिव कोर्स है, ठीक है। और ये करने का मतलब पचपन परसेंट नंबर आपको आराम से आ जाएगा। इन डेप्थ वीडियो का मतलब है कि थोड़ा डिटेल रहता है, इसको करने के लिए आपको पाँच दिन का समय देना है। ये करने का मतलब ये है कि आप पचहत्तर परसेंट नंबर का टारगेट लेकर चल सकते हैं। दोनों जगह वीडियो लेक्चर कोर्स है, दोनों जगह केस स्टडी का वीडियो, दोनों जगह बारह सेट का क्वेश्चन बैंक, दोनों जगह तीस मॉक टेस्ट, दोनों जगह रिवीजन नोट्स है। ये दोनों के दोनों ही कोर्सेज आपको मिलेंगी, ठीक है। ये भी और ये यहाँ वैलिडिटी हो जाएगा छः महीने का और यहाँ वैलिडिटी हो जाएगा लाइफ लॉन्ग, ये सबसे बड़ा अंतर हुआ, ठीक है। ये पेपर वन ए बी एम का दाम है एक हज़ार रुपये, दाम है पंद्रह सौ रुपये। पेपर टू बी एफ एम का दाम है हज़ार रुपये, दाम है पंद्रह सौ रुपये। रिटेल बैंक के दाम है हज़ार रुपये, दाम है पंद्रह सौ रुपये। कॉम्बो पे करेंगे A B M plus B F M का दाम सत्रह सौ रुपये, इसका दाम है सत्ताईस सौ रुपये। कॉम्बो पैक, अ, थ्री करेंगे, कॉम्बो पैक मतलब ऑल करेंगे सारा, तो इसका दाम दो हज़ार तीन सौ रुपये, इसका दाम है तीन हज़ार पाँच सौ रुपये, ठीक है। क्लियर हो रही बात, समझ में आ रही बात आपको? ज़्यादा जानकारी के लिए फ़ोन भी कर सकते हैं। फ़ोन नंबर जाएगा four times nine six eight five one two seven, दूसरा नंबर है seven eight two seven five four six nine four six. Website में जाकर डायरेक्टली ऑनलाइन ऑर्डर प्लेस कर सकते हैं। वेबसाइट हो जाएगा triple W dot JAIIB C I B study material dot com. Email I D हो जाएगा siddsinha123@gmail.com। ये सारी इन्फॉर्मेशन मैंने इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया। Thank you very much.